सभी पत्रकार बंधुओं को नमस्कार। ये आज की प्रेस वार्ता बहुत ही अहम बिंदु पे करी जा रही है और कल जब कांग्रेस पार्टी की नेत्री प्रियंका गांधी वाड्रा का हलफनामा वायनाड में जो लोकसभा का चुनाव है उसमें दायर किया जाता है, तो आज ये कहना गलत नहीं होगा, मोहब्बत की दुकान नहीं दलाली की दुकान है। मोहब्बत की नहीं, ये दलाली की दुकान है। और जो तथ्य सामने आए हैं, पूरे भारत की जनता आज नकली गांधी परिवार भ्रष्टाचारी नंबर वन, उनसे कुछ सवाल पूछना चाहती है। सबसे पहले जैसा मैंने कहा, ये हलफनामा, ये एफिडेविट कबूलनामा है जो भ्रष्टाचार नकली गांधी परिवार और उनके जीजा जी रॉबर्ट वाड्रा करते आए हैं। सबसे पहले इनके हलफनामे में, क्योंकि यह बाध्यता है, ऐसा नहीं है कि शुचिता के लिए प्रियंका गांधी वाड्रा बाहर आई और उन्होंने यह सार्वजनिक किया कि उनके पास क्या असेट्स हैं, उनके पतिदेव के पास क्या असेट्स हैं। यह एक बाध्यता है, यह एक सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है जिसमें आपको हलफनामा देना होता है, अपना भी और अपने स्पाउस का भी। सबसे पहली बात जो सामने आई, रॉबर्ट वाड्रा की जो डिक्लेयर्ड नेटवर्थ है, डिक्लेयर्ड शब्द का प्रयोग इसलिए कर रहा हूं, हर भारतीय जानता है सबसे बड़ा भ्रष्टाचारी कोई है, लूट खसोट करने वाला कोई है तो वो गांधी परिवार है, जिनके तीन सदस्य भ्रष्टाचार के आरोप में बेल पे बाहर हैं, सोनिया गांधी, राहुल गांधी और रॉबर्ट वाड्रा। और रॉबर्ट वाड्रा की जो डिक्लेयर्ड नेटवर्थ है वो कम है, लेकिन इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जो डिमांड कर रहा है वो ज्यादा है। ये कॉन्टेस्टेड है, लेकिन आप देखिए 2010-11 में 7 करोड़, 2011-12 में 3 करोड़, 2013-14 में 11 करोड़, 2014-15 में 10 करोड़, इस तरह से 2020-21 तक जाता है। और इनको अगर जोड़ा जाए तो 75 करोड़, 75 crore is the demand total by the income tax department. भागते भागते भी 2013 में 11 करोड़, मतलब जो 7 करोड़ था 10-11 में, जब इन्हें अंदेशा हुआ भाग रहे हैं, सरकार जाने वाली है, तो 11 करोड़ और 10 करोड़ तब की डिमांड आई है। इसका मतलब कितनी वसूली ये लोग कर रहे थे? क्या आज ये नहीं कहा जाएगा गांधी परिवार के दिखाने के दांत और है, खाने के दांत और है, और खाना मतलब वसूली। The entire country is asking Sonia Gandhi ji, Rahul Gandhi and Priyanka Gandhi Vadra to furnish an explanation. What were the means of this prima facie ill-gotten wealth, quid pro quo, commission khori, रॉबर्ट वाड्रा, crime master Gogo, आया हूं तो कुछ तो लेके जाऊंगा, कुछ तो खाऊंगा। Please answer, let the nation know about it. And I must also say, look at the hypocrisy. दोगलापन किसे कहते हैं? ये गांधी परिवार से कोई सीखे। हम सब जानते हैं राहुल गांधी भ्रष्टाचार के झूठे आरोप जो कहीं सिद्ध नहीं हुए भारतीय जनता पार्टी और एनडीए की सरकार पे लगाते आए हैं, और उनका कहना होता है गरीबों का रुपया लिया, अंबानी ग्रुप को दिया। अब इनका जो एफिडेविट आया है इसमें रॉबर्ट वाड्रा ने जिस ग्रुप का ये नाम ले रहे हैं, और हर कॉर्पोरेट ग्रुप कानून के हिसाब से काम करे ये सुनिश्चित किया है, तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। 11वां साल है, कोई एक उंगली नहीं उठा सकता गंगा जल की तरह पवित्र हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी पे, लेकिन दोगलापन दिखाना चाहते हैं आज हम भारत को। राहुल गांधी आरोप लगाते हैं और उनके जीजा जी रॉबर्ट वाड्रा जिनको भारत का जीजा जी बनाया, वो इसी ग्रुप में, जो इस ग्रुप की कंपनी है, इन्वेस्ट करते हैं, शेयर होल्ड करते हैं। ये कैसा विरोधाभास है, कैसा दोगलापन है, कृपया करके बताइए। हर कोई जानना चाहता है। अगर राहुल गांधी जो आज नेता प्रतिपक्ष हैं, किसी कंपनी पे आरोप लगाते हैं, उन्हीं के घर में एक व्यक्ति उसी कंपनी में इन्वेस्ट करके रखता है। सुचिता का क्या? जो बात आप कह रहे हैं उसकी प्रामाणिकता का क्या? आप पे विश्वास कोई क्यों करे, यह बताइए। और एक बात इस एफिडेविट से और सामने आती है जो मैं आपके समक्ष रख दूँ। ये एसयूवी और फार्म हाउसेज वाले हैं। इनके पास एसयूवी गाड़ी, बड़ी गाड़ी, बड़ा बंगला, फार्म हाउस। बताते हैं शिमला में भी एक बड़ा घर जिसकी कीमत को इन्होंने एक दसवां हिस्सा दिखाया है। और हम सब जानते हैं पहाड़ों में अनुमति नहीं मिलती, लेकिन कानून को झुकवाया इस गांधी परिवार ने, क्योंकि प्रियंका गांधी वाड्रा के परिवार को उनको घर चाहिए था और उसकी कीमत सही नहीं बताते। इसलिए कहता हूँ ये एसयूवी और फार्म हाउसेज वाले ये क्या जाने कि कैसे पिछड़े समाज के लोगों को आगे बढ़ाया जाता है। और जब हम बात कर रहे हैं पिछड़े समाज की, तो बहुत भारी मन से एक बात मैं आपके समक्ष रखता हूँ। पिछड़े समाज के व्यक्ति को इस्तेमाल करना, दलित समाज को इस्तेमाल करना अगर कोई जानता है तो वो गांधी परिवार और कांग्रेस पार्टी। एक तस्वीर है ये, ये देखिए, ये तस्वीर क्यों दिखा रहा हूँ मैं आपको बताता हूँ। यहाँ आगे बैठी हैं श्रीमती सोनिया गांधी जी, प्रियंका गांधी वाड्रा, और पीछे बैठे हैं कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी, जो कि पिछड़े समाज से आते हैं। यह क्या दर्शाता है? यह दर्शाता है नाम के लिए, राजनीतिक लाभ के लिए हम लोग पिछड़े समाज के व्यक्ति को किसी पद पे बैठाएँगे लेकिन रिमोट कंट्रोल से चलाएँगे, उसको सम्मान नहीं देंगे। और एक और वीडियो सार्वजनिक हुआ कल, जिसका जिक्र करना अनिवार्य है और कोई ये नहीं कह सकता कि ये मेरा अंदरूनी मामला है। आप टिकट किसे दें ये आपका अंदरूनी मामला है, अध्यक्ष कौन बनाए ये आपका अंदरूनी मामला है। लेकिन अगर एक नेता है, वो पिछड़े समाज से आता है और जिस कमरे में नामांकन हो रहा था उस कमरे के दरवाजे को बंद कर दिया जाए और एक व्यक्ति झांक रहा हो पीछे से, और वो व्यक्ति कोई और नहीं, मल्लिकार्जुन खड़गे जी थे। इससे ज्यादा आपत्तिजनक बात क्या हो सकती है कि आप राजनीति में अपना ओछी घटिया राजनीति करते हुए जो दलित समाज से आता है, पिछड़े समाज से आता है, उसका इस्तेमाल करते हैं। और यह क्यों होता है यह बताना भी आवश्यक है। यह इसलिए होता है क्योंकि यह तस्वीर सब कुछ कहती है। यह आगे आपको दिखाई दे रहे हैं क्राइम मास्टर गोगो जीजा जी रॉबर्ट वाड्रा, ये आगे बैठे हैं। इनके बगल में है प्रियंका गांधी वाड्रा, इनके पुत्र रेहान, इनकी भी एंट्री हो चुकी है, ये भी आगे बैठे हैं। सोनिया गांधी कमरे के अंदर हैं और राहुल गांधी भी कमरे के अंदर हैं। जितनी जानकारी हमें है, 5 लोग नामांकन करते हुए कमरे के अंदर रह सकते हैं। सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी, क्राइम मास्टर गोगो, जीजाजी रॉबर्ट वाड्रा, राहुल गांधी और रेहान वाड्रा, 5 अंदर आ गए। तो पार्टी का अध्यक्ष है तो क्या हुआ, पिछड़े समाज से आता है तो क्या हुआ, कई बार सांसद रहे हैं तो क्या हुआ, उनको बाहर रखा कमरे से और वो झांक रहे थे कि मैं कब आऊँगा जब ये भ्रष्टाचारी गांधी परिवार अनुमति देगा। और ये पहली बार नहीं हुआ है। पिछड़े समाज से सीताराम केसरी जी भी थे, अध्यक्ष रहे, उनका कार्यकाल पूरा नहीं होने दिया और किस तरह से हाथ पांव पकड़कर उनको कांग्रेस हेडक्वार्टर से बाहर फेंकवा दिया गया था। सम्मान होगा कांग्रेस पार्टी में तो केवल गांधी परिवार का होगा, बाकी कोई भी व्यक्ति हो, संविधान के प्रति उसकी आस्था हो, निष्ठा भाव हो जनता के प्रति, कोई फर्क नहीं पड़ता है, उसका अपमान ही होगा। यह बात बिल्कुल स्पष्ट हो गई।
इसके बाद एक बात और आती है, एक संदेश गया, योग्यता की कोई जगह कांग्रेस पार्टी में नहीं है। हमने सुना है आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने समय-समय पर प्रेरित किया है युवाओं को, नागरिकों को कि वो राजनीति में आए और योग्यता देखी जाएगी। लेकिन वैसे गलत नहीं है कि प्रियंका गांधी वाड्रा जो हैं वो बहुत योग्य हैं, पूर्व अध्यक्ष की बेटी है, पूर्व अध्यक्ष की बहन भी है, पूर्व अध्यक्ष की पोती भी है और आने वाले अध्यक्ष की मां भी है। योग्य वो हैं और योग्यता इन, इतनी 2019 में उत्तर प्रदेश के चुनाव से पहले, 2019 में लोकसभा चुनाव से पहले उत्तर प्रदेश में इंचार्ज बनाई गई पूर्व उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश में सीटें आई 80 में एक। यह रिजल्ट है कांग्रेस पार्टी का। लेकिन रिजल्ट प्रियंका गांधी वाड्रा का क्या था? उनको प्रमोशन मिला और वो 2020 में पूरे उत्तर प्रदेश की इंचार्ज बन गई। पार्टी की सीट आई 80 में एक, प्रभारी पूर्वी उत्तर प्रदेश की प्रियंका गांधी वाड्रा। रिजल्ट में Congress fail, प्रियंका गांधी वाड्रा gets a promotion. 2020 में पूरे उत्तर प्रदेश की इंचार्ज बन गई। 22 में विधानसभा के चुनाव हुए उत्तर प्रदेश में, सीटें आई दो, 403 में दो सीटें। अब आप बताइए, दो सीटें जो आई, फिर इनका प्रमोशन हुआ वायनाड में, इनको टिकट दे दिया गया है और वाकई ये इनका अंदरूनी मामला है। लेकिन एक बात जरूर मैं पूछूंगा और पूरी जिम्मेदारी से पूछूंगा, ये जो डिक्लेयर्ड इनकम है कई सौ करोड़ की और अनडिक्लेयर्ड इनकम हजारों करोड़ की, वायनाड में आपदा आई, लैंडस्लाइड, इस भ्रष्टाचारी करोड़पति परिवार से इतना नहीं हुआ कि एक रुपया डोनेट कर दें, एक रुपया वायनाड की जनता के लिए। ये कैसा परिवार है भ्रष्टाचारी?
देश में आपदा आती है, आप विदेश चले जाते हो। राहुल गांधी वायनाड से सांसद थे, आपदा आई, आप एक रुपया नहीं दे पाए, डोनेट कर पाए लोगों के लिए, क्योंकि इनका मकसद केवल इतना है, इनके घर का दामाद आगे बढ़े, इनकी तिजोरी भरती रहे, आम जनता से इन्हें कोई लेना देना नहीं है। और अंत करूँगा इतना ही कह के, दलितों का अपमान नहीं सहेगा हिंदुस्तान, ये जान लीजिए। तो जो मैंने ये प्रेस वार्ता करी, इसमें आपको गांधी परिवार का भ्रष्टाचार, वंशवाद की जीत होती है, योग्यता की हार होती है कांग्रेस पार्टी में, और इसके साथ पिछड़े समाज और दलितों का अपमान होता है। और यह प्रश्न आज भारत की जनता पूछ रही है इस उम्मीद से कि राहुल गांधी आज सामने आएँगे और ये बताएँगे कि ये मोहब्बत की दुकान है या दलाली की दुकान है। धन्यवाद।
गौरव जी, जिस तरह की तस्वीरें आई, आपने बताया कि बाद में मल्लिकार्जुन खड़गे को बुलाया गया, उससे पहले उनके पति, उनके बेटे सब बैठे हुए थे, परिवारवाद की तरह एक तस्वीर थी। जो नामांकन से पहले जो रैली की तस्वीरें थी उसमें कांग्रेस का भी झंडा दिखाई नहीं दे रहा था, ऐसा लग रहा था कि जैसे पाकिस्तान में कोई रैली हो रही है, उस तरह की तस्वीरें भी आई।
देखिए, ऐसा है कि आज जो मुख्य बिंदु है मैंने उठा दिए हैं, लेकिन राहुल गांधी स्वयं ये कह चुके हैं एक मौलानाओं की बैठक में कि ये मुस्लिम पार्टी है, Congress is a Muslim party. और एक बात और जान लीजिए, मुस्लिम लीग जिस पार्टी के नाम में मुस्लिम लगा हो वो कितनी पंथ निरपेक्ष हो सकती है, ये सवाल जनता पूछ रही है। But according to Rahul Gandhi it is a secular party, ये उन्हीं के शब्द हैं।
गौरव जी, आप लोगों को लगता है कि प्रियंका गांधी ने जो हलफनामे में जानकारी दी है उसमें कुछ तथ्यों को छुपाया गया है, एसेट्स को कम बताया गया, तो क्या बीजेपी चुनाव आयोग से ये मांग करेगी कि उनकी जो नामांकन है उसको कैंसिल किया जाए?
देखिए, कुछ बिंदु आपके समक्ष रखना जरूरी है। ये वो प्रियंका गांधी वाड्रा हैं, क्राइम मास्टर गोगो से कम नहीं है। इनका कबूलनामा है कि डिन होते हैं, डिन कंपनीज एक्ट में हर डायरेक्टर को एक आइडेंटिफिकेशन नंबर दिया जाता है। तो जब यूपीए की सरकार थी तो इन्होंने कई डिन ले रखे थे, जिससे कि कोई ये ना पता लगा सके कि इन्होंने कितने रुपए किस कंपनी से लिए हैं। और बाद में इन्होंने माफी मांग के स्वीकारा था जब हमारी सरकार आई। आज प्रश्न ये नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी क्या करेगी, भारतीय जनता पार्टी तो भ्रष्टाचारियों की ईंट से ईंट बजा देगी, इतना मैं आपको आश्वस्त करता हूँ। लेकिन नैतिकता के आधार पे राहुल गांधी क्या करेंगे, सोनिया गांधी जी क्या करेंगी, प्रियंका गांधी वाड्रा क्या करेंगी, यह सवाल जनता पूछ रही है। Any other questions?
लेकिन गौरव जी, सवाल ये भी उठता है, you know, since 2014 your government is in power and the details that has emerged on social media is about 2010 to twenty 2021. So why there has not been any action in the last uh, 7 to 8 years?
No, in fact, I think your question itself answers what you are asking. All these proceedings have been initiated by the Income Tax Department, which is an independent authority under the statute, under the current dispensation. So therefore, the stark difference is there to notice by everyone that when it was the UPA government, this corrupt family was minting money, taking away state largesse, ripping off the common man and pocketing their money. And then came a change, a government which has zero tolerance towards corruption led by Shri Narendra Modi ji, and all these proceedings have been initiated and they are sub judice right now. Second, we all know in the National Herald case also, Sonia Gandhi and Rahul Gandhi are accused number 1 and 2 and they are out on bail. Now, it is for the judiciary to see how they can expedite these cases, because the Honorable Supreme Court in its judgment has already clearly stated that public servants, member of parliaments, MLAs, their cases should be heard first. This we owe to the people of the country.
Gaurav ji, I have a separate question.
Please.
Sir, on this, uh, Indo-China border pact, so who initiated the talks? Like, uh, it's uh, India asked uh, China or it was initiated by China? If you could uh, throw some light on this.
As a very disciplined soldier of the party, I just want to say one thing.
It is a victory for our country. It gives a very strong message that India is a strong nation leading from the front, and it's an ongoing situation. I would not like to comment on it. The Ministry of External Affairs has been issuing statements on this issue, and they are in the best position to answer every question which needs to be answered.
So my question is from Jammu and Kashmir. Mehbooba Mufti has once again said that there should be talks and dialogue between India and Pakistan. How do you see this?
For Mehbooba Mufti, I can only state a quote by her. उनके ही शब्दों में कह रहा हूं, अनुच्छेद 370 को अगर हटाया तो तिरंगे को कांधा देने वाला कोई नहीं होगा। तिरंगा हमेशा ऊपर लहराएगा, लेकिन जो चुनाव हुए विधानसभा के, राजनीतिक तौर पे पीडीपी को कांधा देने वाला अब वहां कोई नहीं है। इसलिए मैं नहीं समझता कि उनकी किसी भी बात का उत्तर देना आवश्यक भी है। धन्यवाद। Thank you.